स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BANKING CAREER पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों IBPS clerk प्री का अपना एग्ज़ाम पाँच, बारह और तेरह दिसंबर को होने वाला है और आप सभी का कॉल लेटर आ गया है। आप में से बहुत सारे कैंडिडेट ने मुझे अपना एग्ज़ाम का टाइमिंग भी जो है बता दिया है। आप सभी को इस वीडियो में प्री एग्ज़ाम को लेकर के बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूँ। आप लोग इसको ध्यान दीजिएगा और आपका 100 परसेंट प्री एग्ज़ाम क्वालिफाई होगा। अगर आप ऐसे अभी जो अपने पास टाइम बचा हुआ है, आज तेईस तारीख है, आज का दिन छोड़ दिया जाए तो आपका लगभग जो है ग्यारह से लेकर के बारह दिन बचा हुआ है। आप दस दिन आपको जो है पकड़ के चलना है और दस दिन में आपको जो मैं बता रहा हूँ वो करना है, आपका hundred percent pre exam qualify हो पाएगा। और एक चीज़ और दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, आप में से कुछ कैंडिडेट जो है मुझे कमेंट करके पूछे कि सर हमारे यहाँ लॉकडाउन है तो हम लोग एग्ज़ाम सेंटर पर कैसे जा पाएंगे। दोस्तों आप सभी को कब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आपका जो हॉल टिकट है उसको आप ले करके, यानी कॉल लेटर है उसको ले करके आप जाओगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और ये सब जो है हर्डल आते रहेगा, लेकिन आपका फोकस जो होना चाहिए प्री एग्ज़ाम पर होना चाहिए। आपका प्री एग्ज़ाम पर फोकस रहेगा तो दुनिया में कोई भी ऐसा हर्डल नहीं है जो आपको रोक सकता है एग्ज़ाम क्वालिफाई करने से। तो इसके बारे में आपको बिल्कुल नहीं सोचना है, आपको एग्ज़ाम सेंटर पर जाना है। अपना एग्ज़ाम जो है पाँच, बारह और तेरह दिसंबर को है। आप में से कुछ कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर मेरा लास्ट शिफ्ट में है तो एग्ज़ाम का पेपर जो है टफ आएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, टफ आता भी है तो नॉर्मलाइजेशन होता है, तो उसके लिए आपको चिंता नहीं करना है। अभी आपको दस दिन क्या करना है इसके बारे में बता रहा हूँ, उसको आप ध्यान से सुनिएगा। आप सब लोग अगर ऐसे करते हो तो आपका हंड्रेड परसेंट प्री क्वालिफाई हो जाएगा। आप BANKING CAREER चैनल पर नए हैं तो चैनल से ज़रूर जुड़िएगा, आप सभी को डेफिनेटली यहाँ से मदद मिलेगा। और दोस्तों मैं आप सभी को एडवाइस करूँगा और रिक्वेस्ट भी करूँगा कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाना, वहाँ पर आपको एक पेपर का आपको लिंक दिया हूँ, IBPS clerk का फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है। उसको जा करके आप ज़रूर अटेम्प्ट करना। वो आपका प्रीवियस ईयर का एग्ज़ाम हुआ था, उसी के एग्ज़ाम के पैटर्न पर वो पेपर है और बहुत अच्छा पेपर है, उसको जा करके ज़रूर दीजिएगा और आप आप सभी का स्कोर कितना हुआ मुझे ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अभी आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, उसको ध्यान से सुनना आप। IBPS clerk का आपको डेली बेसिस पर, IBPS clerk का आपको डेली बेसिस पर क्या करना है, आपको दो टेस्ट आपको लगाना है। आप कहीं से भी टेस्ट लगा रहे हो, ऑफलाइन लगा रहे हो या ऑनलाइन लगा रहे हो, तो इसका दो टेस्ट लगाना है और इसका जो है आपको एनालिसिस करना है। इसका जो है एनालिसिस आप करना है और एनालिसिस करने के बाद आपको एक चीज़ और करना है। आपको अगर आपके पास बैंकिंग का क्रोनिकल एक मैगजीन करके आता था, अगर आपको बीएससी का एक बैंकिंग क्रोनिकल मैगजीन करके आता है, अगर आपके पास मैगजीन होगा तो आप क्या करना, उसमें जो आपका प्री लेवल का IBPS क्लर्क प्री का जो पेपर पास्ट का जो आपका दो चार महीने के यानी दो चार मैगजीन का आपको पेपर मिलता है तो उसको जा आप जा करके उसको ऑफलाइन क्या करना, उसको जो है अटेम्प्ट कर लेना, उससे आपको काफ़ी मदद मिलेगा। उसमें जो पजल आता है, सीटिंग अरेंजमेंट आता है, वो आपके एग्ज़ाम में उस टाइप का ही आपको पजल पूछा जाता है, वो आप कर लेना। नहीं तो डेली बेसिस पर आप क्या करना, अभी जो करंट में जो बैंकर्स अड्डा का क्विज आता है या आपको PracticeMock का जो मैं बताता हूँ, आपको PracticeMock का जो क्विज आता है उसको आप डेली बेसिस पर करना। और एक और चीज़ बता रहा हूँ, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ आपको मेमोरी बेस्ड पेपर का, उसको जा कर के PracticeMock से या किसी भी सोर्स से जहाँ से आपको मिलता है, आप क्या करना, 2018 का और 2019 का क्लर्क का आप जो मेमोरी बेस्ड पेपर है इसको आप ज़रूर कर लेना। इससे क्या होगा दोस्तों, आपको एक पता चल जाएगा कि किस टाइप का आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसी टाइप से आपका जो है माइंड जो है डेवलप हो जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट है उसको आप ध्यान से सुनना, आप क्या करो, सेक्शनल टेस्ट जैसे आपका रीजनिंग का हो गया, क्वांट का हो गया, इंग्लिश का हो गया, अब क्या करो 20 मिनट टाइम लगा लो और इसमें जो है आपका 20 मिनट टाइम तो आपको दिया रहेगा, लेकिन रीजनिंग का आपका जो पेपर है इसको आप जो है 19 मिनट में आप टारगेट करो कि आपको सॉल्व करना है। क्वांट का पेपर जो है इसको 19 मिनट में आप टारगेट करो कि मैं 30 प्लस तक चला जाऊं, और इंग्लिश का जो पेपर है ये भी आप 19 मिनट में टारगेट करो कि मैं 30 जो है जो अपना क्वेश्चन है उसको सॉल्व कर पाऊँ। यानी आप सेक्शनल कटअप जो है, सेक्शनल जो आपका ये है, सेक्शनल जो टॉपिक है उसको आपको करना है, यानी क्वांट का करना है, क्वांट का करना है, रीजनिंग का करना है और इंग्लिश का करना है। और ये आपको जो टाइम, जो एक्चुअल टाइम जो 20 मिनट दिया हुआ है उसमें आपको 19 मिनट लगा करके करना है और आपको सेक्शनल टेस्ट आपको करना है। इससे आपका बहुत अच्छा प्रैक्टिस हो जाएगा। और ये डेली बेसिस पर ये आप 10 दिन भी लगातार करते हो ना तो आपको 100% आपका प्री क्वालिफाई हो जाएगा। मैं आपको अभी गारंटी दे रहा हूँ कि आप आज से अभी से प्रोसेस आप स्टार्ट करते हो तो आपको 10 दिन अगर आप कंटिन्यूअस प्रैक्टिस करते हो तो आपका IBPS clerk जो है प्री है 100% क्वालिफाई होगा, इसका गारंटी मैं देता हूँ। मैं अपने प्री के एग्ज़ाम के टाइम में ऐसा ही करता था और अभी भी ऐसा ही करता हूँ। 10 दिन पहले मैं क्या करता हूँ, जो भी प्रीवियस ईयर का पेपर होता है उसको मैं क्या करता हूँ, प्रीवियस ईयर का पेपर होता है उसको मैं लगा लेता हूँ और उसी टाइप का टेस्ट का मैं सॉल्व करता हूँ और दिन में जो है जितना पॉसिबल हो पाता है उसको टेस्ट देता हूँ और उसको प्रॉपर एनालिसिस करता हूँ। जो क्वेश्चन नहीं बनता है उसको मैं बनाने की कोशिश करता हूँ, उसको सीखने की कोशिश करता हूँ। तो आप लोग भी ऐसा ही करो। और अभी जो है आप आ, किसी के बोलने से जो है ये टेस्ट लगाओ जा कर के ये टेस्ट खरीद लो, ऐसा बिल्कुल मत करो। जो भी आपके पास टेस्ट है, जो भी आपके पास टेस्ट अवेलेबल है, उसी पर आप विश्वास रख करके उसी को आप अच्छे से करो। अगर आपका टेस्ट में अच्छे स्कोर नहीं भी हो रहा है तो उसके लिए आपको डरने की कोई बात नहीं है। मेमोरी बेस्ड पेपर करो, अगर उसमें आपका स्कोर नहीं हो रहा है तो आपको चिंता की बात है, उसमें आप आप उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करो। तो ऐसे आप 10 दिन तक करो, आपका 100% प्री एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। आप अपने चैनल से जुड़े रहो। आपका टाइमिंग क्या है आप मुझे लिख करके कमेंट में बताइए। अगर आपको स्कोर नहीं हो रहा है, आपको कोई भी डाउट हो रहा है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आप सभी को हेल्प करूँगा। BANKING CAREER चैनल जो है आप सभी के हेल्प करने के लिए मैं बनाया हूँ। जैसे मुझे टाइमिंग मिलता है, मैनेजमेंट होता है, वैसे आप सभी को मैं आकर के सामने आपको बताता हूँ, आप सभी को हेल्प करने की कोशिश करता हूँ। एक छोटा सा मेरा कंट्रीब्यूशन है, इससे मैं होप करता हूँ कि आप सबको मदद मिलता होगा और आप सबका एग्ज़ाम भी जो है अच्छा जाएगा। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप अपने चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। आप सभी को डेफिनेटली यहाँ से मदद मिलेगा। Thank you so much.